तो आप जानते तो होंगे ना Ganesh Chaturthi आने वाली है। गणेश जी के लिए ये बहुत ही स्पेशल दिन है। तो चलिए किचन में बनाते हैं गणेश जी के लिए एक स्पेशल मोदक भोग के लिए। तो आज हम बनाएंगे बेसन मोदक। इसका टेक्सचर जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ और क्रीमी है, फटाफट से बन जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ पे एक नॉन स्टिक पैन, फ्लेम को रखा है लो। ऐड कर रही हूँ यहाँ पे 1/4 कप ऑफ देसी घी। आप चाहें तो डालडा घी या फिर रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मोदक जो है देसी घी में बढ़िया बनते हैं। जैसे ही ये घी मेल्ट हो जाए यहाँ पे ऐड करेंगे 1 कप बेसन। बारीक वाला बेसन लिया है मैंने यहाँ पे, इसको अच्छे से छान लिया था। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो टेंशन ही नहीं है, आप कोई भी एक कटोरी लें और उसी में सारे Ingredients का माप करें। बेसन को लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनना है जब तक कि इसमें एक बढ़िया सा टेक्सचर नहीं आ जाता, सुनहरा वखरा रंग नहीं आ जाता जी। शुरू में तो ये आपको सूखा सूखा लगेगा, ऐसा लगेगा घी और ऐड कर दूं, पर अभी घी बिल्कुल भी ऐड मत कीजिए, क्योंकि पहले बेसन जो है घी एब्जॉर्ब करता है, फिर धीरे धीरे ये उसको रिलीज़ करता है, पतला होना शुरू हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। गणपति जी के लिए बहुत ही प्रेम से दिल से ये मोदक बनाइए, स्वादिष्ट तो बनना ही है जी। ध्यान रखिएगा बेसन और घी को अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई गांठें ना बने, कोई लम्स ना बने। बेसन को भूनते भूनते 10 मिनट हो चुके हैं और जैसे कि आप देख सकते हैं बेसन पतला होना शुरू हो गया है, घी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है इसने और एक बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आपकी पूरी किचन में फैल चुकी होगी इस समय। तो आप समझ जाइए कि ये बेसन बिल्कुल तैयार है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन सा हो गया है। अब इस समय हम ऐड कर देंगे शुगर। मैं यहाँ पे ले रही हूँ आधा कप पिसी हुई चीनी। आप चाहें तो जैगरी पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं इसे हेल्दी बनाने के लिए। ये बिल्कुल मीडियम मीठे के हिसाब से मोदक बनेंगे। आप चाहें तो इसमें चीनी एडजस्ट कर सकते हैं, अगर आप तेज़ खाते हैं तो थोड़ा सा चीनी का क्वांटिटी जो है वो बढ़ा सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है, फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है ताकि ये जो चीनी है वो अच्छे से मिक्स हो जाए बेसन में और जले ना। अब एक कटोरी में 6-7 स्ट्रैंड्स ऑफ केसर लेने हैं और उसमें डालना है गुनगुना दूध। थोड़ा सा गुनगुना दूध डाल के इसे थोड़ी देर के लिए रख देना है ताकि जो कलर है वो दूध में आ जाए। जैसे ही चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे धीरे धीरे करके 3/4 कप दूध। नॉर्मल टेम्परेचर पे दूध लेना है बिल्कुल। इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है ताकि कोई लम्स ना बने, गुठलियाँ ना बने। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपका टेक्सचर जो मिक्सचर का है वो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद जो हमने saffron मिल्क तैयार किया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से स्टर कर लेंगे।
जब बेसन अच्छे से दूध एब्जॉर्ब कर ले, इसमें ऐड करेंगे एक से सवा चम्मच के करीब मलाई। फ्रेश मलाई मैंने यहाँ पे ऐड की है। और इसी टाइम पे मैं ऐड करी हूँ एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर। सारे Ingredients को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए इसे और अच्छे से भूनना है ताकि ये जो मिक्सचर है इकट्ठा होने लगे और पैन छोड़ने लगे। बढ़िया से पैन छोड़ने लगा है ये मिक्सचर और इकट्ठा हो गया है। तो रेडी है ये। फ्लेम को ऑफ कर दीजिए और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए एक बाउल में निकाल लीजिए। पूरा ठंडा नहीं करना है, आगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तब तक हम रेडी कर लेते हैं अंदर की फिलिंग। उसी पैन के अंदर लेना है दो टेबलस्पून बादाम, दो टेबलस्पून काजू, इसको बिल्कुल क्रश किया हुआ लेना है, एक टेबलस्पून मिल्क पाउडर और एक टेबलस्पून दूध या मलाई, फ्रेश मलाई। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो रखना है। थोड़ी सी stuffing मुझे कम लग रही है तो मैं एक चम्मच मिल्क पाउडर और एक चम्मच दूध और ऐड करूँगी यहाँ पे, ताकि ये stuffing थोड़ी बढ़ जाए और टेस्टी भी लगे। एक मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर अच्छे से रोस्ट करना है ताकि ये जो फिलिंग है इकट्ठी होने लगेगी। आपको समझ आ जाएगा कि ये जो stuffing है वो बिल्कुल रेडी है, ऐसे उतरने लगेगी पैन से। तो इसे भी ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। और जैसे ही ये इतनी ठंडी हो जाए कि आपके हाथ में बर्दाश्त हो सके तो एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और ऐसे ही छोटी छोटी बॉल्स बनाते रहेंगे। तो तैयार है हमारी पहली stuffing. ऐसे ही बाकी सारी बॉल्स बना के रेडी कर लेंगे। मैं दोबारा समझाती हूँ, थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और हाथों के बीच में ऐसे रोल करेंगे ताकि बिल्कुल स्मूथ हो जाए। तो सारी हमारी stuffing रेडी हो चुकी है। तो चलिए बनाते हैं हम मोदक। ये मोदक का सांचा आता है बाज़ार से, आपको आसानी से मिल जाएगा। इस तरीके के बहुत सारे छोटे बड़े साइज़ के मोदक सांचे आते हैं। तो इसको क्या करना है, ओपन करना है, इसमें पिन होती है और इसके अंदर घी लगाना है। ब्रश से भी लगा सकते हैं आप, हाथ से भी लगा सकते हैं, पर इसको ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है ताकि जो stuffing है वो इस पर चिपके ना। आप दोबारा से इसे बंद करके इसमें पिन लगा देंगे जो हमने निकाली थी। जो बेसन का मिक्सचर है वो इतना ठंडा हो चुका है कि अब इसके साथ हम काम कर सकते हैं। पूरा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा stuffing लेनी है और इसे अच्छे से मोदक के सांचे में भरना है। अच्छे से भरिएगा नहीं तो शेप सही से नहीं आएगी। दबा दबा के इसे फिल करना है और उसके बाद एक्स्ट्रा हटा देना है। जो हमने stuffing अंदर की रेडी की थी वो इसमें ऐड करनी है। हल्का सा प्रेस करना है, साथ ही इसको बंद करना है बेसन के मिक्सचर के साथ। अच्छे से प्रेस करना है, जो एक्स्ट्रा बेसन है वो निकाल देंगे। पूरा अच्छे से क्लीन कर देना है और इसे प्रेस करना है। और अब इसे खोलेंगे तो देखते हैं क्या हमारे मोदक रेडी हैं या नहीं।
बढ़िया से ये बेसन के मोदक गणेश जी को भोग लगाने के लिए तैयार हैं। गणेश जी तो आज बहुत खुश हो जाएंगे। ऐसे ही बाकी सारे बेसन के मोदक झटपट फटाफट तैयार कर लेंगे। सांचे में ऐड करेंगे बेसन का मिक्सचर, अच्छे से दबाएंगे, उसके में डालेंगे stuffing, उसे ऊपर से बंद करेंगे बेसन के मिक्सचर के साथ और इसे अच्छे से प्रेस करेंगे। बेसन के मोदक तैयार हैं। तो है ना ये झटपट और मज़ेदार रेसिपी। तो इस गणेश चतुर्थी पे इन बेसन के मोदक को बनाइए और गणपति जी को खुश कर दीजिए। घर पे ही बनाए हुए बेसन के मोदक बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं और फटाफट भी बनते हैं। तो इस रेसिपी को बनाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए अपने कमेंट्स कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। मैं मिलूंगी अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.